Hello everyone, BSc BEd fourth year की क्लासेस स्टार्ट की थी हमने जूलॉजी की। फर्स्ट यूनिट आपका स्टार्ट किया था न्यूक्लियोटिक एसिड। न्यूक्लियोटिक एसिड के बारे में हमने पढ़ा था कि ये न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है और उसका नेचर एसिडिक होता है। दो टाइप के न्यूक्लिक एसिड होते हैं, एक होते हैं डीएनए और आरएनए। डीएनए की स्ट्रक्चर देखी थी हमने कि जो डीएनए है वो किस किस से मिलकर बना होता है, sugar, phosphoric acid and nitrogenic क्षारक, इन तीनों से मिलकर बना होता है। आज डीएनए की संरचना का वैज्ञानिक इतिहास पढ़ेंगे। तो डीएनए की संरचना को कई वैज्ञानिकों ने वैज्ञानिकों ने समझाया। सबसे पहले आते हैं वॉटसन एंड क्रिक। डीएनए की डीएनए की जो संरचना है उसको 1953 में वॉटसन एंड क्रिक नामक वैज्ञानिक ने द्विकुंडलित मॉडल दिया था डीएनए को समझाने के लिए। तो इसके कुछ निम्नलिखित महत्वपूर्ण बिंदु हैं। डीएनए सेल में पाए जाने वाले सबसे बड़ा अणु होता है। सेल जो कोशिका होती है उसके स, उसमें पाए जाने वाला सबसे बड़ा अणु होता है डीएनए। यह अणु ऋण आवेशित अणु होता है। इसकी आणविक संरचना थ्री डी में होती है। ठीक है, इसकी जो दोनों श्रृंखलाएं होती हैं, दोनों जो इसके स्ट्रैंड होते हैं, इसके जो श्रृंखलाएं होती हैं वो एक दूसरे के प्रति समानांतर होती हैं। अर्थात एक जो सिरा होगा वो five end prime to three end prime होगा, तो दूसरा three end prime to five end prime, मतलब एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। डीएनए के आधार पर, जो डीएनए का आधार होता है उस पर एकांतर क्रम में फॉस्फेट एंड शर्करा पाई जाती है। ये डीएनए है, इसका जो ये आधार भाग है इस पे शुगर फॉस्फेट शुगर फॉस्फेट क्या होती है, एकांतर क्रम में पाई जाती हैं। नाइट्रोजन क्षारक अंदर की तरफ स्थित होते हैं। इसमें पाए जाने वाले जो नाइट्रोजन क्षारक होते हैं वो अंदर की तरफ स्थित होते हैं। ये इसके नाइट्रोजनी क्षारक हैं। ये इसके alternate sugar phosphorus sugar phosphorus ये एकांतर क्रम में है और नाइट्रोजनी क्षारक अंदर की तरफ पाए जाते हैं। ठीक है, नाइट्रोजनी क्षारक में प्यूरिन पिरिमिडिन के साथ बंध बनाते हैं। जो नाइट्रोजनी क्षारक होते हैं वो प्यूरिन और पिरिमिडिन एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, बंध बनाते हैं। एडिनिन तथा थाइमिन के मध्य डबल बॉन्ड तथा ग्वानिन एंड साइटोसिन के मध्य ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। एडिनिन एंड थाइमिन के मध्य डबल बॉन्ड, and guanine and cytosine, adenine and thymine, इनके बीच में डबल बॉन्ड, और जो गुआनिन है और साइटोसिन है इसके बीच में ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है। ठीक है, ये बंध कौन से प्रकार के होते हैं? हाइड्रोजन। ये बंध हाइड्रोजन बंध प्रकार के होते हैं। सामान्यतया एक डीएनए के एक लूप में 10 न्यूक्लियोटाइड युग्म पाए जाते हैं। जो डीएनए का एक लूप है, ये डीएनए का एक लूप हो गया, ये दूसरा, ये तीसरा, तो इस टाइप के जो डीएनए का एक लूप होता है उसमें 10 नाइट न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं। वॉटसन एंड क्रिक ने जो मॉडल दिया था डीएनए का, उसमें जो डीएनए यूज़ किया था वो बी डीएनए था। डीएनए के जो प्रकार पढ़ेंगे उसमें ये वॉटसन एंड क्रिक ने बी डीएनए पढ़ा था, बी डीएनए लिया था इसके। ठीक है, तो बी डीएनए में क्या होते हैं, एक जो लूप होता है उसमें कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं, 10 न्यूक्लियोटाइड होते हैं। ठीक है, 10 न्यूक्लियोटाइड युग्म पाए जाते हैं। डीएनए का जो व्यास होता है वो 20 एंगस्ट्रॉम का होता है। डीएनए का व्यास ये 20 एंगस्ट्रॉम का होता है। फॉस्फेट एंड शर्करा के मध्य फॉस्फोडाइएस्टर बंध पाया जाता है। मैंने बताया था कि इसके आधार पर फॉस्फेट एंड शुगर क्या होती हैं, एकांतक क्रम में पाई जाती हैं। तो फॉस्फेट एंड शुगर के बीच में जो बॉन्ड पाया जाता है वो डाइएस्टर बॉन्ड, फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड होता है। और शुगर और नाइट्रोजन क्षारक के बीच में, ये शुगर है, इससे जो जुड़ा जो नाइट्रोजन क्षारक है, ए या सी हो सकता है, टी हो सकता है, कोई सा भी नाइट्रोजन क्षार जो जुड़ता है शुगर से, तो उनके बीच जो बंध बंध बनता है वो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है। ठीक है, डीएनए के दोनों श्रृंखला एक दूसरे से कुंडलित होने के कारण जगह जगह पर खांच दिखाई देती है। ये जो कुंडलन बना, यहाँ जो खांच होती है, कुंडलन होने से जगह जगह पर खांच बन जाती है। ये बड़ी खांच है तो इसे मेजर ग्रूव कहते हैं, और ये छोटी खांच है तो इसे माइनर ग्रूव कहा जाता है। ठीक है, तो डीएनए के कुंडलित होने से जगह जगह पर खांच बन जाती है। डीएनए के कुंडलन की जो लंबाई होती है वो चौंतीस एंगस्ट्रॉम, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम की होती है। ये एक जो लूप है, एक लूप की जो लंबाई होती है वो कितनी होती है, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम की होती है। डीएनए के दोनों श्रृंखलाओं के शुगर के मध्य, जो दोनों श्रृंखलाएं हैं, एक ये एक ये, यहाँ पाए जाने वाला शुगर और यहाँ पाया जाने वाला शुगर, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है वो कितनी होती है, ग्यारह एंगस्ट्रॉम होती है। और दो न्यूक्लियोटाइड जैसे कि ए सी जी, तो इनके बीच का मध्य की जो दूरी होती है वो थ्री पॉइंट फाइव एंगस्ट्रॉम की होती है। ठीक है, तो शुगर के बीच में पाए जाने वाली, शुगर के बीच में जो दूरी होती है वो ग्यारह एंगस्ट्रॉम होती है, और जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनके मध्य थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम की दूरी होती है।
नेक्स्ट, चोरगोफ वैज्ञानिक, एक साइंटिस्ट थे चोरगोफ, इन्होंने बताया था कि जो डीएनए में प्यूरिन और पिरिमिडिन होते हैं वो इक्वल अमाउंट में पाए जाते हैं। जितने प्यूरिन होंगे उतने ही पिरिमिडिन होंगे, मतलब पिरिमिडिन और प्यूरिन का जो अनुपात होता है वो एक के बराबर होता है। Purine and pyrimidine base pair equal amount में होते हैं और इनका जो अनुपात होता है वो एक के बराबर होता है। Adenine and guanine upon thymine and cytosine, इनका योग एक के बराबर होता है, जिसे चोरगोफ नियम कहा गया। ये, ये जो मान होता है एडिनिन एंड ग्वानिन के अनुपात का, ये हमेशा एक नहीं होता है, ये हमेशा ही एक नहीं होता है। Sugar and phosphate equimolar proportion में होते हैं, मतलब जितने शुगर, शुगर होंगे मॉलिक्यूल होंगे उतने ही फॉस्फेट मॉलिक्यूल भी होंगे। इस रूल के अनुसार adenine guanine upon thymine and cytosine, जो पिरिमिडिन और प्यूरिन का अनुपात है वो सदैव एक नहीं होता है, एक होता है लेकिन सदैव एक नहीं होता है। Adenine thymine base pair and cytosine guanine base pair rarely equal होते हैं। एक ही प्रजाति के जीवों में इसका मान समान होता है। मनुष्य प्रजाति में इसका अनुपात 1.67 होता है। सारी स्पीसीज में इसका मान, जितनी भी स्पीसीज हैं उसमें इसका मान अलग-अलग होता है, लेकिन अगर एक ही स्पीसीज है तो उसके सभी जीवों का मान क्या होता है, समान होता है। जैसे जो ह्यूमन बींग्स होते हैं उसके अंदर इसका मान 1.67 होता है। इसके बाद एक साइंटिस्ट आए थे विलिंग्स वैज्ञानिक, विलिकिंस वैज्ञानिक, इन्होंने एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी करके तकनीक द्वारा, एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी तकनीक के द्वारा डीएनए का अध्ययन किया और इन्होंने बताया कि डीएनए की संरचना कुंडलित प्रकार की होती है। डीएनए की संरचना कुंडलित प्रकार की होती है। व्यास इसका 20 एंगस्ट्रॉम होता है। कुंडलन की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होती है और डीएनए के दोनों सूत्र या दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला में शुगर के मध्य की दूरी 11 एंगस्ट्रॉम होती है और दोनों क्षार युग्मों के मध्य की दूरी 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है। ये जो डीएनए है, डीएनए इसमें पाए जाने वाले, इसका जो एक कुंडलन है इसकी लंबाई होती है 34 एंगस्ट्रॉम। इसमें पाए जाने वाले जो नाइट्रोजन क्षारक होते हैं इसके बीच की दूरी होती है 3.5 एंगस्ट्रॉम और इसका व्यास होता है 20 एंगस्ट्रॉम और इसमें पाए जाने वाली जो शुगर होती हैं इन शुगर के बीच की दूरी होती है 11 एंगस्ट्रॉम। ठीक है, फिर एक साइन जो शुगर होती है, शुगर में कार्बन नंबर वन व नाइट्रोजन क्षार के मध्य इक्यावन डिग्री का कोण होता है। इसके बाद एक साइंटिस्ट थे क्रिक। क्रिक नामक वैज्ञानिक ने डीएनए की संरचना को समझाने के लिए एक सिद्धांत प्रस्तुत किया, जिसे सेंट्रल डॉगमा सिद्धांत या केंद्रीय सिद्धांत कहा जाता है। इस सिद्धांत को डिस्कवर किया था 1957 में। ये एक प्रोसेस है जिसमें डीएनए में पाए जाने वाली इंफॉर्मेशन से प्रोटीन बनता है। डीएनए में पाई जाने वाली जो इंफॉर्मेशन होती है, उस इंफॉर्मेशन के बेस पर क्या बनते हैं, प्रोटीन का निर्माण होता है। तो प्रोटीन का निर्माण होना, प्रोटीन के निर्माण होने का जो सिद्धांत है उसे क्या कहते हैं, सेंट्रल डॉगमा सिद्धांत कहते हैं, और ये क्रिक नामक वैज्ञानिक ने दिया था। अब सेंट्रल डॉगमा सिद्धांत, तो इससे पहले अपने को तीन टर्म्स हैं वो पता होनी चाहिए, एक ट्रांसक्रिप्शन, एक रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, एक ट्रांसलेशन। जब डीएनए से एमआरएनए बनता है तो उसे क्या बोलते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। और जब एमआरएनए से या आरआरएनए से फिर से डीएनए बनता है तो उसे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। जब आरएनए से प्रोटीन बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है तो उसे ट्रांसलेशन कहते हैं। अब सेंट्रल डॉगमा सिद्धांत क्या है, डीएनए पर पाए जाने वाला जीन, इसमें डीएनए में जो खंड पाए जाते हैं जीन या आरएनए, ये आरएनए क्या करते हैं, कोशिका उस आरएनए कोशिका द्रव्य में पहुंचकर राइबोसोम से जुड़ता है। डीएनए से आरएनए बना, आरएनए क्या करते हैं, कोशिका द्रव्य में स्थित जो राइबोसोम है उस राइबोसोम से जुड़ता है, और राइबोसोम से जुड़ने के बाद ये क्या करते हैं, राइबोसोम कोशिका द्रव्य में उपस्थित जितने भी एमिनो एसिड हैं उनको एक विशेष क्रम में जोड़कर प्रोटीन का निर्माण करते हैं और प्रोटीन एंजाइम बनाते हैं, और वह एंजाइम एक विशेष क्रिया को संपन्न करती है, एक विशेष क्रिया को करवाती है। ये है सेंट्रल डॉगमा सिद्धांत। तो इसके हम पढ़ेंगे, डीएनए पर जीन रेखीय क्रम में पाए जाते हैं, डीएनए पर एक जीन एक क्रिया को उत्प्रेरित करते हैं। तो डीएनए में विशेष क्रिया को करवाने वाले जीन अनुलेखन क्रिया द्वारा एमआरएनए का निर्माण करते हैं। जीन क्या करेंगे, अनुलेखन जो ट्रांसक्रिप्शन है, ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस द्वारा एमआरएनए का निर्माण करेंगे। यह एमआरएनए जीन में पाए जाने वाले संदेश एमआरएनए में स्थानांतरित हो जाते हैं। एमआरएनए संदेश को लेकर राइबोसोम तक पहुंचता है। एमआरएनए क्या करते हैं, हमारे संदेश को लेकर राइबोसोम पर पहुंचते हैं। ठीक है, राइबोसोम संदेश के अनुसार कोशिका द्रव्य में स्थित जो एमिनो एसिड होते हैं, कोशिका द्रव्य में स्थित एमिनो एसिड को एक विशेष क्रम में जोड़ता है। एमिनो एसिड के आपस में जुड़ने की इस प्रक्रिया को ट्रांसलेशन या अनुवादकरण कहते हैं। जैसे डीएनए से क्या बना, ट्रांसलेशन ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस द्वारा एमआरएनए बना। एमआरएनए उस संदेश को लेकर राइबोसोम के पास जाते हैं और राइबोसोम क्या करते हैं, संदेश के अनुसार कोशिका द्रव्य में जो एमिनो एसिड होते हैं उन एमिनो एसिड को विशेष क्रम में जोड़ता है और जुड़ने की जो प्रोसेस होती है उसे अनुवादकरण या ट्रांसलेशन कहते हैं। एमिनो अम्ल के श्रृंखलाबद्ध होने से एमिनो अम्ल आपस में जुड़ गए, इससे एक विशेष प्रोटीन का निर्माण होता है तथा प्रोटीन से एंजाइम का निर्माण होता है और एंजाइम के द्वारा क्रिया संपन्न होती है। डीएनए में पाए जाने वाले संदेशों का जो प्रवाह होता है वो एक दिशीय होता है। डीएनए में पाए जाने वाला जो संदेश होता है ये एक दिशीय होता है, ये इधर से इधर, डीएनए से एमआरएनए, एमआरएनए से प्रोटीन, एंजाइम, ये एक दिशीय होता है। ऐसे नहीं कि एमआरएनए में से इंफॉर्मेशन डीएनए में जाए, डीएनए से इंफॉर्मेशन एमआरएनए में, एमआरएनए से राइबोसोम में, राइबोसोम से प्रोटीन बनाएगा, प्रोटीन से एंजाइम और एंजाइम से क्रिया संपन्न होगी। तो ये जो प्रोसेस होती है वो एक दिशीय होती है, इसीलिए इसी सिद्धांत को क्या कहा जाता है, सेंट्रल डोगमा सिद्धांत कहा जाता है। एक दिशीय प्रवाह से तात्पर्य डीएनए से संदेश एमआरएनए में तथा एमआरएनए से राइबोसोम में तथा राइबोसोम संदेश के अनुसार एमिनो एसिड जोड़कर प्रोटीन का निर्माण करता है, इसीलिए इसे प्रोटीन संश्लेषण का सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, इसीलिए इसे प्रोटीन संश्लेषण का सिद्धांत भी कहा जाता है। फिर आते हैं बाल्टीमार एंड टेमिन का सिद्धांत। बाल्टीमार एंड टेमिन ने सिद्धांत दिया था। तो उपयुक्त दोनों वैज्ञानिक ने प्रतिलोम अनुलेखन, जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन हमने पढ़ा था कि जब डीएनए से आरएनए बनता है तो उसे ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, लेकिन जब आरएनए से डीएनए बनता है तो उसे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। यह दिया था बाल्टीमार और टेमिन ने इस सिद्धांत को प्रस्तुत करने के लिए। कुछ जीवों में आनुवंशिक पदार्थ डीएनए अनुपस्थित होते हैं, उन जीवों में आनुवंशिक पदार्थ डीएनए के स्थान पर आरएनए होता है। जैसे एग्जाम्पल है वायरस। वायरस में जो आनुवंशिक पदार्थ होते हैं वो क्या होते हैं, आरएनए होते हैं। आरएनए आनुवंशिक पदार्थ युक्त जीवों से आरएनए से डीएनए का निर्माण करते हैं। जो आरएनए आनुवंशिक पदार्थ युक्त जो जीव होते हैं उन जीवों में आरएनए से डीएनए का निर्माण होता है, उसे प्रतिलोम अनुलेखन या रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। खोजकर्ता टेमिन को खुश करने के लिए इस क्रिया को क्या कहा, टेमिनिज्म भी कहा जाता है। बाल्टीमार और टेमिन ने सिद्धांत दिया था, लेकिन टेमिन के नाम से इसे टेमिनिज्म भी कहा जाता है।
इसका एग्जाम्पल है वायरस। तो इस क्रिया वाले जो जीव होते हैं वो निम्न हैं, जैसे कि आर एस वी वायरस और A M V virus. R S V virus Rous sarcoma virus. यह वायरस मुर्गी के चूज़ों में कैंसर रोग उत्पन्न करता है और A M V virus avian myeloblastosis virus, यह वायरस पक्षी में ल्यूकेमिया रोग उत्पन्न करता है। अब हम पढ़ेंगे फॉर्म्स ऑफ डीएनए। तो फॉर्म्स ऑफ डीएनए में डीएनए निम्नलिखित प्रारूप या संरचना में पाया जाता है। एक होता है A DNA, B DNA, C DNA, यहाँ एक और ऐड करना है आपको डी डीएनए और जेड डीएनए। ए डीएनए होता है, इस प्रकार के डीएनए में दोनों श्रृंखला या दोनों सूत्र, दोनों श्रृंखला या दोनों सूत्र दक्षिणावर्त दिशा में कुंडलित होते हैं, क्लॉकवाइज। ये कैसे होते हैं? क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं। और डीएनए का जो प्रत्येक कुंडलन होता है, डीएनए का जो लूप होता है, उसमें 11 नाइट्रोजन क्षार या बेस पेयर होते हैं। इसका व्यास 23 एंगस्ट्रॉम होता है और लूप की लंबाई 28 एंगस्ट्रॉम होती है और दोनों बेस पेयर के बीच की दूरी 2.56 एंगस्ट्रॉम होती है। तो ये ए डीएनए के बारे में है कि ये क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं, ये है क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं, 11 इलेक्ट्रॉन बेस पेयर होते हैं, क्षार युग्म होते हैं, 23 एंगस्ट्रॉम इनका व्यास होता है, 28 एंगस्ट्रॉम इनके लूप की लंबाई होती है और दो बेस पेयर के बीच की दूरी कितनी होती है, 2.56 एंगस्ट्रॉम होती है। ठीक है, अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम बी डीएनए। इस प्रकार के डीएनए में भी दोनों सूत्र क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं। कैसे होते हैं? क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं। कुंडलन की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होती है, बेस पेयर इसमें 10 बेस पेयर होते हैं, व्यास 20 एंगस्ट्रॉम होता है। वॉटसन एंड क्रिक वैज्ञानिक ने B A D B D N A का अध्ययन किया था। वॉटसन एंड क्रिक ने जो द्विकुंडलित मॉडल दिया था तो उन्हें जिस डीएनए का अध्ययन किया था वो था बी डीएनए। अब सी डीएनए, अब देखो इसके अंदर जो व्यास है वो व्यास कम होता जा रहा है, इसमें पाए जाने वाले जो बेस पेयर हैं वो भी आ, कम होते जा रहे हैं। जैसे कि जो ए ए डीएनए था, जो ए डीएनए था उसके अंदर व्यास कितना था, 23 एंगस्ट्रॉम, और बेस पेयर कितने थे, 11, लूप की लंबाई 28 और बीच की दूरी 2.56। तो व्यास था इसका ट्वेंटी थ्री और क्षार युग्म थे ग्यारह। नेक्स्ट जो बी डीएनए है उसमें इसका व्यास कितना हो गया, उधर तेईस था तो इधर बाईस हो गया और बेस पेयर इसमें दस हो गए। अब सी डीएनए, सी डीएनए में भी इसका व्यास कम हो गया, पहले तेईस था फिर बीस और अब उन्नीस एंगस्ट्रॉम रहा। ये भी सी डीएनए भी क्या होते हैं, क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं। कुंडलन की लंबाई ग्यारह एंगस्ट्रॉम होती है और इस कुंडलन में जो बेस पेयर होते हैं वो हो, बेस पेयर होते हैं nine point three three base pair होते हैं। अब आएगा D D N A. D D N A भी क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं, व्यास उन्नीस एंगस्ट्रॉम होता है, क्षार युग्म इसमें आठ होते हैं और कुंडलन की लंबाई चौबीस पॉइंट दो एंगस्ट्रॉम होती है। तो स्टार्टिंग के जो तीनों A D N A, B D N A, C D N A और डी डीएनए, ये चारों डीएनए कैसे होते हैं, क्लॉकवाइज कुंडलित होते हैं। लेकिन जो जेड डीएनए होता है, Z डीएनए एंटी क्लॉकवाइज कुंडलित होता है। ठीक है, जेड डीएनए एंटी क्लॉकवाइज कुंडलित रहता है। कुंडलन की लंबाई छियानवे एंगस्ट्रॉम होती है और कुंडलन में बेस पेयर होते हैं बारह और इसका जो व्यास होता है वो अठारह एंगस्ट्रॉम होता है। ये डीएनए जिगजैग होते हैं और वैज्ञानिक रिच ने इसकी खोज की थी। जेड डीएनए की खोज किसने की थी? वैज्ञानिक रिच ने। अब हम पढ़ेंगे फंक्शन ऑफ डीएनए के, डीएनए के क्या क्या फंक्शन हैं। डीएनए सेल में होने वाली सभी रासायनिक क्रियाओं पर नियंत्रण रखता है तथा इसका नियमन करता है। सेल के अंदर जितनी भी केमिकल रिएक्शन होती हैं उस सभी रिएक्शन को नियंत्रित कौन करता है? डीएनए करता है। डीएनए आनुवंशिक पदार्थ हैं जो लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में या एक कोशिका से उसकी संतान में ले जाते हैं। डीएनए ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा आरएनए सिंथेसाइज भी करते हैं। डीएनए से ट्रांसक्रिप्शन द्वारा आरएनए बनते हैं। डीएनए में स्वयं विगुणन डुप्लीकेशन की विशेषता के कारण ये जनन के लिए अत्यंत उपयोगी है। डीएनए क्या होते हैं? स्वयं के समान प्रतिकृति बनाने की क्षमता रखते हैं, इसमें डुप्लीकेशन का गुण पाया जाता है। माता पिता एवं बच्चों की पहचान डीएनए टेस्ट के द्वारा की जा सकती है। माता पिता और बच्चों की पहचान डीएनए टेस्ट के द्वारा की जा सकती है। ये डीएनए के फंक्शन है। अब हम पढ़ेंगे यूनिट्स ऑफ डीएनए कि डीएनए की कौन-कौन सी यूनिट है। ठीक है, बेसिक यूनिट सबसे पहले हमने फर्स्ट क्लास थी उसमें पढ़ा था कि जो डीएनए होते हैं वो न्यूक्लियोटाइड से बने होते हैं। डीएनए की बेसिक यूनिट क्या होती है? न्यूक्लियोटाइड होते हैं। न्यूक्लियोटाइड किस किस से मिलकर बने होते हैं? Sugar, nitrogen base and phosphoric acid. जो शुगर होता है वो कौन सा, डीएनए में कौन सा शुगर होता है? डीऑक्सी राइबो शुगर होता है। और इसमें पाया जाने वाला जो न्यूक्लिक एसिड में पाया जाने वाला जो शुगर होता है उसे पेंटोज शुगर कहते हैं, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ कार्बन फाइव होते हैं। ठीक है, शुगर और नाइट्रोजन बेस मिलके क्या बनाते हैं? न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं। नाइट्रोजन बेस डीएनए में चार प्रकार के नाइट्रोजन बेस होते हैं। वैसे तो जनरली दो पिरिमिडिन और प्यूरिन दो प्रकार के होते हैं। जो पिरिमिडिन होता है वो साइटोसिन और थाइमिन होता है, और जो guanine and adenine and guanine होता है प्यूरिन। तो डीएनए में टोटल कितने टाइप के नाइट्रोजन बेस हो गए? Adenine, guanine, thymine and cytosine. ठीक है, जो एडिनिन और गुआनिन है उसे कहेंगे अपन, यह वो है प्यूरिन, और थाइमिन एंड साइटोसिन है पिरिमिडिन। अब इनके स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि इनके स्ट्रक्चर कौन कौन कैसी होती हैं। जो प्यूरिन होते हैं वो डबल रिंग वाले, डबल रिंग स्ट्रक्चर होती हैं, और पिरिमिडिन सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होती है। तो एडिनिन में, एडिनिन की स्ट्रक्चर में आपके जो सिक्स नंबर का जो कार्बन होता है वहाँ एमीन ग्रुप होता है, और फर्स्ट, थर्ड, सेवन्थ और नाइन्थ पोजीशन पे क्या होते हैं? नाइट्रोजन होते हैं। और एडिनिन में, ग्वानिन में जो सेकंड नंबर के कार्बन होते हैं वहाँ एमीन प्रेजेंट होता है, और सिक्स नंबर के कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ी होती है। ये होती है ग्वानिन की स्ट्रक्चर। सेम स्ट्रक्चर है, फर्स्ट, थर्ड और सेवन्थ और नाइन्थ पे तो हमेशा नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है, चाहे एडिनिन हो चाहे ग्वानिन हो। फर्स्ट, थर्ड, सेवन्थ और नाइन्थ पे क्या होते हैं? नाइट्रोजन प्रेजेंट होते हैं। पर एडिनिन के स्ट्रक्चर में आपको रखना है, याद रखना है कि सिक्स नंबर पर एमीन होता है और ग्वानिन में सेकंड नंबर पर, फर्स्ट में एडिनिन में सिक्स नंबर पर एमीन होता है और ग्वानिन में सेकंड नंबर पर एमीन होता है, और जो सिक्स नंबर होता है कार्बन होता है उससे ऑक्सीजन जुड़ी होती है। ये हो गई प्यूरिन, एडिनिन एंड ग्वानिन। फिर नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन साइट, जो cytosine, thymine and uracil. DNA में साइटोसिन एंड थाइमिन होते हैं और थाइमिन रिप्लेस हो जाता है यूरेसिल द्वारा आरएनए के अंदर। ठीक है, तो इसकी स्ट्रक्चर ये सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होती है। सिक्स नंबर पर एमीन होता है साइटोसिन में, और यहाँ क्या कार्बन और उसका जो फोर्थ नंबर का कार्बन है उससे ऑक्सीजन जुड़ी होती है। ये होती है साइटोसिन की स्ट्रक्चर। और थाइमिन में नंबर सिक्स और नंबर फोर पर ऑक्सीजन जुड़ा होता है। नंबर सिक्स नंबर का जो नंबर फोर और सिक्स नंबर का जो कार्बन होता है उससे ऑक्सीजन ग्रुप जुड़ा होता है, मतलब ये क्या बनता है? कीटोन बनाता है।
और सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा होता है फर्स्ट नंबर से, ठीक है। अब यूरेसिल में केवल ये जो सी एच थ्री ग्रुप है ये फर्स्ट नंबर से हट जाता है और बस दो कीटोन ग्रुप होते हैं फोर्थ पोजीशन पर एंड सिक्स पोजीशन पर, ये होता है यूरेसिल, ठीक है। ये अपना हो गया, ये हो गए डीएनए की यूनिट्स। जो डीएनए है उसकी बेसिक यूनिट होती है न्यूक्लियोटाइड। डीएनए किससे बनके बने होते हैं? न्यूक्लियोटाइड से बने होते हैं। Nucleotide sugar, nitrogen base and phosphoric acid होता है। शुगर पेंटो शुगर होती है क्योंकि उसमें नंबर ऑफ कार्बन फाइव होते हैं। और डीएनए में जो शुगर होती है वो डीऑक्सीराइबो शुगर होती है और आरएनए में जो शुगर होती है वो राइबो शुगर होती है। और शुगर और नाइट्रोजन बेस मिलके न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं। चार प्रकार के नाइट्रोजन बेस होते हैं, adenine, guanine, thymine and cytosine. इन चारों की स्ट्रक्चर देखते हैं तो जो प्यूरिन होते हैं वो डबल रिंग स्ट्रक्चर होते हैं और पिरिमिडिन होते हैं वो सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होते हैं। प्यूरिन में जो डबल रिंग स्ट्रक्चर होती है उसमें फर्स्ट, थर्ड, सेवन्थ और नाइन्थ पोजीशन पर क्या होता है, नाइट्रोजन ग्रुप होता है प्यूरिन में। बस एडिनिन में जो सिक्स नंबर की पोजीशन होती है उस पर N S two group, amine group जुड़ा होता है और जो दो कीटो, एक कीटोन समूह होता है जो सिक्स पोजीशन पर होता है ग्वानिन में। और इसी प्रकार से पिरिमिडिन की बात करें तो पिरिमिडिन में जो साइटोसिन और थाइमिन होते हैं ये सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होती हैं, जो इसमें सिक्स नंबर की पोजीशन पर क्या होते हैं, एमीन ग्रुप होता है सिक्स नंबर पर और एक कीटोन ग्रुप होता है फोर्थ पोजीशन पर। इसमें जो थाइमिन होती हैं, थाइमिन में फोर्थ एंड सिक्स पोजीशन पर कीटोन ग्रुप होता है और फर्स्ट पोजीशन, पोजीशन पर सी एस थ्री ग्रुप होता है। और यूरेसिल में सी एस थ्री ग्रुप नहीं होता है, बस दो कीटोन ग्रुप होते हैं जो फोर्थ एंड सिक्स्थ पोजीशन पर होते हैं, ठीक है।